बॉकलाए हिर्णों ने किया किसान के खेतों को चट किसान कर रहे हैं हिर्णों से मिजाब पानी की मांग मामला है हमिरपुर जन्पद के मोदहा विकास खंड के गाउं कमहरिया का कमरिया सायर और मस्गवा के बीच स्थित हजारो एकल के बंधा का जहां पर आम तोर पर एक ही फसल पैदा होती है बाकिस साल के आदे महीने पानी भरा रहता है लंबे समय तक पानी भरा रहने के कारण इस बंधे की भूमी अतियंत उपजाओ और सपाथ है हाला कि भूमी उपजाओ होने के कारण एक ही फसल में किसानों का जीवन आसानी से गुजर रहा है बीते कुछ सालों से बुंदेल खंड शेत्र में अन्नात की समस्या ने किसानों के मुश्किले बढ़ा दी थी लेकिन सरकार द्वारा सभी गाओं में गौशाला बनने के बाद जहां अन्ना की समस्या का काफी हद तक समधान हुआ है तो वहीं इस एक फसल वाले क्षेत्र में हिर्णों ने आतंक फैला दिया है जो कि सैक्डों की संख्या में जुंड के रूप में किसानों को बरबात करने पर उतारू है सबसे बड़ी बात ये है कि इस छेत्र में दुरलब प्रजाती के काले हिर्णों का होना ही अपने आपने चर्चा का विशे बना हुआ है और वन विभाग ने अभी तक इस बारे में कोई ठोज कदम नहीं उठाया है कि इन संख्रफशित और दुरलब प्रजाती के हिर्णों को किसी नैशनल पार्क में भेज़ दिया जाए यह तयार है अब हो देंगे तो पूरी चर जाएंगे तो कितने हिर्ण होंगे अरे बहुत कम से कम ड़ड़ 200 हिर्ण है यह कहां से हैं अब यह यह जंगल तरफ से आते हैं तो यहीं रुक गया यह ज्यादा बढ़ गया इसी वज़े से नुकसान फसल का बहुत ज्यादा हो इसी वज़े से आजमी परिशान है इसके पहले भी हिर्ण की समस्य आई यह नहीं आई पहले भी थी लेकिन कम थी अब उसकी तादास ज्यादा बढ़ गई है मेरा नाम गुलाम है मतर तो सर पहले यहां पर अन्ना जानुवार पिर नील गाए अब यह कौन से समस्य नहीं प हम लोग बहुत परेशान हैं हम लोग चाहते हैं सासन से कि हमारी मदद की जाए किसानों को इसके पहले भी हिर्ण की समस्य नहीं है इस टाइम 100-100 हिर्ण है दिन के तो किसान रखवाली कर सकता है रात में क्या करेगा बताईए आप